हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे AMR versus DAT की जो मैच है उसकी तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम से हम देखेंगे, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग जरूर जीत सकते हैं। ये सीरीज़ का नाम है fan code Oman D twenty. जी हाँ दोस्तों, तो मैंने आपको हाईलाइट करके दिखा दिया है कौन सी वो मैच है, उस पर हमें क्लिक कर लेना है। और आपने अब तक यहाँ पर टीम नहीं बनाई तो आपको क्रिएटर टीम पर क्लिक करना है, लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम्स यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे मैं एक एक करके आपको एडिट करके दिखाऊंगा किस किस को आपको लेना, किसको नहीं लेना और आखिर में किसको कैप्टन और वाइस कैप्टन आप बना सकते हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों my team पर क्लिक कर लेते हैं और और वीडियो को शुरू करते हैं। पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो चलिए सबसे पहले के टीम में हमने कीपिंग के सेक्शन में एक ही कीपर को चूज़ किया है। यहाँ पे तीन ऑप्शन है हमारे पास और तीनों के तीनों अच्छा ऑप्शन है। हालांकि टी भंडारी ने अब तक अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया है, लेकिन ये भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है। लेकिन अभी फ़िलहाल मैं यहाँ पे पी आठवले को इस टीम में शामिल करूँगा, उसके अलावा कोई कीपर अभी फ़िलहाल मैं नहीं लेने वाला। उसके बाद बैटिंग पर चलते तो के खान को लिया है, जैसे कि देख पा रहे रफ़ीक कुल्हा को इस टीम में शामिल किया है, एस प्रसाद को लिया है और यहाँ पे एल रविंद्रा को यहाँ पे शामिल किया है। इस तरह से चार बल्लेबाज मैंने इस टीम में लिए, तो इसी तरह से आप भी ले सकते हैं और चारों के अच्छे खासे फॉर्म में और चारों अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, तो ज़रूर आप इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। इसके बाद अगर ऑलराउंडर की बात करें तो जैसे कि देख पा रहे हैं जेड महमूद तो हमारे हर टीम में ऑफकोर्स रहने वाले हैं। एस कुमार जागरा को भी ले लिया है मैंने और इसके इसके अलावा कंवर अली को इस टीम में शामिल किया है। तो तीनों के तीनों ने अब तक बढ़िया परफॉर्मेंस किया है। ज़रूर आप इन तीनों को अगर एक ही टीम में लेंगे तो काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग तो आपको पक्के हो सके हो सकते हैं इन तीनों की वजह से। गेंदबाजी की अगर बात करते हैं तो गेंदबाजी में उदी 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 उल्ला को लिया है, ए हक को लिया है और ए हक के बाद मैंने लिया है वाई अश्विन। जी हाँ दोस्तों, इन्होंने भी काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस किया है और काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रह रहा है। तो काफ़ी अच्छे तीनों की तीनों हमने गेंदबाज यहाँ पे शामिल कर लिए, तो ज़रूर आप इस तरह से कर सकते हैं। इन सभी को अपनी टीम में शामिल करके आप एक अच्छे खासे टीम बना सकते हैं। इसके बाद अगर कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन कैसे बना सकते हैं, तो सबसे पहले टीम में ऑफकोर्स मैं कोई रिस्क नहीं लेता, आपको पता है हमेशा की तरह मैंने कैप्टन बनाया जेड मकसूद को और एस कुमार जागरा को वाइस कैप्टन बनाया। काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस है इन दोनों का और काफ़ी खतरनाक खेल रहे हैं दोस्तों और अच्छी खासा परफॉर्मेंस, तो ज़रूर आप इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाएंगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। आप इसके बाद अगर बात करते हैं टीम प्रीव्यू करा देता हूँ।
जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर मेरे पास कीपिंग में एक ही ऑप्शन है, ए पट, पी पठावले अठवले को हमने टीम में शामिल किया है। उसके बाद अगर चार बल्लेबाज है मेरे पास और चारों के चारों अच्छे खासे बल्लेबाज है, ज़रूर आप देख सकते हैं। के खान को लिया है, रफ़ीकुल्ला को लिया, एस प्रसाद को लिया, एल रविंद्रा को लिया। तो चारों ने अब तक बढ़िया परफॉर्मेंस किया और चारों के चारों अच्छा खासा खेल रहे हैं, तो ज़रूर आप इन चारों पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। इसके बाद अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो यहाँ पे मैंने तीन ऑलराउंडर्स लिए, जेड मकसूद को लिया, कंवर अली को लिया है, एस कुमार जागरा को लिया है। ये भी तीनों के तीनों सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस कर रहे हैं दोस्तों और आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं, इसलिए मैंने इनको यहाँ पे तीनों को शामिल कर लिया है। तो ज़रूर आप इस तरह से भी कर सकते हैं। और अगर आप बात करते हैं गेंदबाजी की, तो गेंदबाजी में जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मैंने उबैद उल्लाह को लिया है, ए हक को लिया है और आखिर में देख सकते हैं वाई अश्विन भी काफ़ी इम्प्रेस कर रहे हैं सभी को, तो ज़रूर आप इनको भी अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं, इन पर भी भरोसा कर सकते हैं। कुल मिला के हमारी ये टीम सबसे बेस्ट बन चुकी है दोस्तों। आगे की भी टीम काफ़ी बढ़िया है, लेकिन ये टीम भी काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, तो ज़रूर आप देख सकते हैं इस टीम का कैप्टन और वाइस कैप्टन भी हमने सबसे खतरनाक चूज़ किया है, जेड मकसूद और एस कुमार कुमार जागरा। काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस है दोस्तों, बैटिंग और बॉलिंग दोनों में हमें पॉइंट दे सकते हैं और अब तक देते भी आए हैं बैटिंग और बॉलिंग दोनों में ये पॉइंट, और काफ़ी खतरनाक परफॉर्मेंस रहा है। तो ज़रूर आप इन दोनों को अपना कैप्टन और वाइस कैप्टन सेलेक्ट करेंगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या ग्रैंड लीग में आपको अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का हो सकते हैं। तो काफ़ी ज़बरदस्त और अच्छी टीम बन चुकी है दोस्तों। अगर आप चाहे तो इस टीम को ज़रूर मैं कहूँगा कि ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करके इसे वेस्ट मत कीजिएगा, क्योंकि ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा बेटर टीम है स्मॉल लीग से भी। तो इसीलिए कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करके वेस्ट मत कीजिएगा। काफ़ी अच्छी टीम बन चुकी है, इस टीम को क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे अगर दूसरी टीम को एडिट करके दिखाया तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने एस अहमद वन को लिया है कीपिंग में, बाकी किसी और कीपर के साथ मैं अभी फ़िलहाल नहीं जाने वाला, क्योंकि मुझे हर टीम में अलग-अलग ऑप्शन यूज़ करने हैं दोस्तों। क्योंकि अब जब तक मल्टीपल्स टीम लगाएंगे ग्रैंड लीग में तो आपको ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। के खान को लिया है, उसके बाद बैटिंग में, बैटिंग के सेक्शन पे एल रविंद्रा को वापस लिया और यहाँ पे के सोनावले को इस टीम में शामिल किया है। ये भी अच्छे खासे बैटिंग कर सकते हैं और ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। इसके बाद सबसे बढ़िया बात तो यह है कि मेरे पास इस बार चार ऑलराउंडर है। जी हाँ दोस्तों, जेड मकसूद, एम खान और एस कुमार जागरा तो है ही, लेकिन यहाँ पे चौथे जो है हमारे पास कंवर अली भी हमने इस टीम में शामिल कर लिया है। पिछले टीम में हमारे पास एम खान शायद नहीं थे तो इनको भी हमने इस टीम में शामिल कर लिया। तो इस तरह से हमारे पास इस बार चार ऑलराउंडर्स है और चारों के चारों आपको अच्छी खासी बैटिंग और बॉलिंग करके अच्छे पॉइंट दे सकते हैं। तो ज़रूर आप इन चारों को भी अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं और आप इन पर भरोसा कर सकते हैं। इसके अलावा इसके अलावा भी हमारे पास एक दो और ऑप्शन है, ज़रूर देख सकते हैं, देखेंगे कि अगले टीम में क्या हम उनको ले सकते हैं क्या। इसके बाद गेंदबाजी पर अगर बात करें तो बिलाल खान को लिया है इस बार, पिछली टीम में हम नहीं ले पाए थे, ए हक को फिर से रखा है दोस्तों। और तीसरे जो देख सकते हैं आप यहाँ पे वाई अश्विन को तो हम हर टीम में ज़रूर रखेंगे। ये तो काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है दोस्तों, ये भी काफ़ी अच्छी टीम है और इस टीम का भी कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन हम कैसे बना सकते हैं। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मैंने इस टीम का कैप्टन बना है के खान को। जी हाँ दोस्तों, अच्छे खासे फॉर्म में लग रहे हैं, अच्छे खासे रन बना रहे हैं, तो ज़रूर आप इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। काफ़ी अच्छे प्लेयर है तो ज़रूर आप इनको अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं और इनको कैप्टन बना सकते हैं। इसके बाद अगर बात करते हैं वाइस कैप्टन की, तो मैंने यहाँ पे वाई अश्विन को, जी हाँ दोस्तों, वाई अश्विन को मैंने वाइस कैप्टन बनाया, काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहे हैं दोस्तों। और अगर ये आपको दो, एक दो तीन भी विकेट्स मिल जाती है इनको तो आपको काफ़ी ज़्यादा पॉइंट देने वाले हैं और आपको वो ये अच्छे खासे पॉइंट देकर आपको ग्रैंड लीग भी जिता सकते हैं या फिर अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का करा सकते हैं। इसके बाद टीम प्रीव्यू करा देता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मेरे पास कीपिंग में चेंज कर लिया, एस अहमद वन को लिया है, उसके बाद के खान को लिया है, के खान को लिया है, के सोनौले को लिया है, एल रविंद्रा को लिया है। इसके बाद अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो ऑलराउंडर्स में मैंने यहाँ पे देख सकते हैं M Khan, Z Maqsood, Kanwar Ali, S Kumar Jagra, इस तरह से चार ऑलराउंडर्स लिए, जिससे कि आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। आपको ये चारों बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं, तो इसी वजह से आपको डबल पॉइंट मिलने वाले, इसीलिए मैंने इस तरह से चार यहाँ पे ऑलराउंडर शामिल किए। उसके बाद अगर बात करें गेंदबाजी में भी चेंज किया, बिलाल खान को लिया है, एक हंक को लिया है और वाई अश्विन को लिया है। इस तरह से गेंदबाजी भी हमारी काफ़ी मजबूत है दोस्तों, ज़रूर आप इस तरह से भी कर सकते हैं। इन चारों को, इन तीनों को भी अपने टीम में शामिल करके आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या ग्रैंड लीग में आपको अच्छी खासी अर्निंग तो ज़रूर हो सकती है। इसके बाद अगर बात करें तो मैंने इस टीम के कैप्टन और वाइस कैप्टन देख सकते हैं, के खान को कैप्टन चूज़ किया है और वाई अश्विन को वाइस कैप्टन भी बनाया है। वही अगर के खान काफ़ी बढ़िया बैटिंग कर रहे हैं और अच्छे खासे फॉर्म में लग रहे हैं और अच्छे खासे स्ट्राइक रेट से खेल सकते हैं, तो ज़रूर आप इन पर भरोसा कर सकते हैं एज अ कैप्टन और ज़रूर आप इनको वो कैप्टन बना सकते हैं। वही वाइस कैप्टन अगर बात करें तो वाई अश्विन भी काफ़ी अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं और विकेटें इनको भी मिल रही है, तो ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। काफ़ी मतलब अच्छी टीम बन चुकी है दोस्तों। फिर से कहूँगा इस टीम को भी ग्रैंड लीग के लिए भी यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए भी ज़रूर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन फिर से कहूँगा ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, क्योंकि ग्रैंड लीग में आप मल्टीपल टीम लगाएंगे तो आपको जीतने के काफ़ी चांसेस मिलते हैं दोस्तों, क्योंकि आप दस पंद्रह बीस टीमें अगर लगाते हैं तो अलग-अलग कॉम्बिनेशन के साथ लगाएंगे, आप एक जैसे टीमें तो नहीं लगाएंगे, तो वो एक कम से कम एक, एक दो कॉम्बिनेशन आपके काफ़ी बढ़िया पड़ सकते हैं और उसमें एक तो कम से कम आपको ग्रैंड लीग जिता सकता है या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग दो तीन टीमें अगर करा दे तो भी काफ़ी प्रॉफिट हो सकता है। इसीलिए कहता रहता हूँ कि ग्रैंड लीग में ज़्यादा से ज़्यादा टीमें लगाइए। इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ।
जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मेरे पास पी आठवले तो हमने लिया ही है, लेकिन टी भंडारी को हमें कम से कम एक टीम में ज़रूर लेना चाहिए दोस्तों, क्योंकि ये अगर खतरनाक परफॉर्मेंस, अच्छा परफॉर्मेंस कर देते हैं आज के मैच में, और अगर हम इनको नहीं लेते तो हमें काफ़ी पछतावा हो सकता है, इसीलिए मैंने इनको इस टीम में शामिल कर लिया है। तो ज़रूर आप भी इस टीम इनको एक टीम में शामिल कर लीजिए कम से कम। बैटिंग की अगर बात करें तो के खान तो है ही हमारे पास, उसके बाद एल रविंद्रा को भी लिया है और यहाँ पे के सोनौले को भी इस टीम में शामिल कर लिया। तो इस तरह से यहाँ पे भी तीन बल्लेबाज है हमारे पास। इसके बाद अगर बात करें तो इस बार मेरे पास तीन ऑलराउंडर्स है, क्योंकि मैंने दो कीपर लिए, जेड मकसूद, एस कुमार जागरा को लिया है और तीसरे जो है दोस्तों जैसे कि बात जागरा के बाद मैंने लिया है तांडेल को लिया है। जी हाँ दोस्तों, जेड मकसूद को, एस कुमार जागरा को और इस बार मैंने एच तांडेल को भी लिया है। ये भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है दोस्तों और पिछले सीरीज़ में मेरे ख्याल से इन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया था। हालांकि इस सीरीज़ में उनकी शुरुआत थोड़ी ख़राब रही, लेकिन उस एक दिन अगर उनका रह जाए तो वो काफ़ी बढ़िया बैटिंग कर सकते हैं, काफ़ी अच्छी बॉलिंग कर सकते हैं। तो आज अगर वो अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो हमें हमने उनको ले लिया है तो हमें काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। हम ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग तो हो ही सकती है। इसके बाद अगर गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पे उबीदुल्ला को वापस लिया है, पहले टीम में लिया था, दूसरी टीम में हमने नहीं लिया था, ए हक को लिया है और इसके बाद वाई अश्विन को इस टीम में शामिल कर लिया है। थोड़ा हटके सोचा है यहाँ पे मैंने, थोड़े अलग-अलग प्लेयर यहाँ पे शामिल किए हर टीम में, तो ज़रूर ये टीम भी काफ़ी बढ़िया है दोस्तों। तो इस टीम को भी कंटिन्यू पर क्लिक करके देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन हम कैसे बना सकते हैं। यहाँ पे मैं ने इस टीम का कैप्टन यहाँ पे देख सकते हैं एल रविंद्रा को बनाया है। आप चाहे तो किसी और को बना सकते हैं, लेकिन मैं अभी फ़िलहाल इनके साथ जाऊंगा। और वाइस कैप्टन की बात करें तो पी आठवले को मैंने वाइस कैप्टन बनाया है कि ये भी दोनों अच्छे खासे प्लेयर है दोस्तों, अच्छी खासी बैटिंग कर सकते हैं, तो ज़रूर आप इनको कैप्टन बना सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं। लेकिन अगर इसके अलावा अगर आप नहीं भी करना चाहते तो यहाँ पे मैंने एस कुमार को पिछले फर्स्ट टीम में वाइस कैप्टन बनाया था। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे मैंने वाइस कैप्टन उनको बनाया था एस कुमार जागरा को, तो आप इनको कैप्टन बना सकते हैं। यहाँ पे मैं उनको कैप्टन बना के दिखा देता हूँ, इनको कैप्टन बना सकते हैं और आप एल रविंद्रा को वाइस कैप्टन बना सकते हैं। इस तरह से भी आप कर सकते हैं। एस कुमार जागरा को कैप्टन और एल रविंद्रा को वाइस कैप्टन भी आप बना सकते हैं। इस तरह से भी टीम बन सकती है दोस्तों। और आप, आप चाहे तो पी आठवले को भी वाइस कैप्टन ज़रूर बना सकते हैं। अभी फ़िलहाल मैं इसी तरह से रखता हूँ। आपको मैंने ऑप्शन दिखा दिया है दोस्तों। एक और ऑप्शन जैसे कि पेटा, माफ़ कीजिएगा, पी आठवले को भी आप वाइस कैप्टन ज़रूर बना सकते हैं। टीम प्रीव्यू करा देता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर मेरे पास टी भंडारी है और पी आठवले है, दो कीपर है इस बार। इसके बाद मेरे पास तीन बल्लेबाज है, के खान, के सोनवले और एल रविंद्रा। इस तरह से तीन बल्लेबाज है मेरे पास, तीन ऑलराउंडर्स भी है मेरे पास, जेड मकसूद, एच तांडेल और एस कुमार जागरा। अगर बात करें गेंदबाजी की तो उबीद उल्लाह को लिया है, उसके बाद ए हक को लिया है और वाई अश्विन तो हमारे पास है ही दोस्तों। तो काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है दोस्तों। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो फिर से देख सकते हैं दोस्तों, आ, मैंने जैसे कि आपको पहले ही बताया था कि पी तांडेल को कैप्टन, पी तांडेल नहीं माफ़ कीजिएगा, पी आठवले को कैप्टन बना, वाइस कैप्टन बनाया था, लेकिन उसके बाद मैंने आपको चेंज करके दिखा दिया। एस कुमार जागरा को मैंने फर्स्ट टीम में वाइस कैप्टन बनाया था, लेकिन इनका परफॉर्मेंस देखते हुए अगर आप एक टीम में इनको कैप्टन बनाते हैं और ये अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। और एल रविंद्रा को वाइस कैप्टन मैंने बना लिया। तो इस तरह से भी ये टीम काफ़ी बढ़िया बन चुकी है, काफ़ी काफ़ी अच्छे कैप्टन और वाइस कैप्टन है। एक्स कुमार जागरा ऑलराउंडर है तो डबल पॉइंट देंगे, डबल ऑप्शन हो जाते हैं बैटिंग और बॉलिंग में, तो डबल पॉइंट मिलने की वजह से काफ़ी फ़ायदा हमें हो सकता है। और एल रविंद्रा तो काफ़ी अच्छी बैटिंग कर रहे हैं, तो ज़रूर हम इनको भी वाइस कैप्टन ज़रूर बना सकते हैं। इस तरह से ये टीम भी काफ़ी बढ़िया बन चुकी है और काफ़ी संतुलित टीम लग रही है, तो ज़रूर मैं कहूँगा इस टीम को भी आप ग्रैंड लीग के लिए भी उतार सकते हैं और स्मॉल लीग के लिए भी लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं, दोनों के लिए ये टीम बेटर है दोस्तों, अच्छी खासी है। तो ज़रूर आप पर निर्भर करता है आप इस टीम किस कौन सी लीग के लिए यूज़ करना चाहते हैं। तो काफ़ी ज़बरदस्त और अच्छी टीम बन चुकी है दोस्तों, और ज़रूर कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करेंगे तो काफ़ी बेटर रहेगा, क्योंकि मल्टीपल टीम लगाएंगे तो काफ़ी फ़ायदा हो सकता है आपको। इसके बाद इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों कि अगर आप इन तीनों टीमों में आपको लगता है कुछ चेंजेस करना चाहिए और आपको लगता है कि कुछ क्या कैप्टन और वाइस कैप्टन भी थोड़े अलग बनाने चाहिए तो आप ज़रूर बना सकते हैं। लेकिन मैंने वो सब कर डाला है जैसे कि आपको लग सकता है कि ये हमने करना चाहिए था, ये हमें करना चाहिए था, वैसा मैंने सब कुछ कर दिया है। तो मुझे लगता नहीं कि यहाँ पे गुंजाइश है चेंजेस करने की, लेकिन फिर भी अगर आप करना चाहते हैं तो ज़रूर कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो और मेरी तीनों टीमें काफ़ी पसंद आएंगे, और पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए, और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लीजिए, और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।